ओके दिस इस डिमापूर 24-7 लाइफ रिपोर्टिंग फ्रॉम स्टेट स्टेडियम फुटबॉल बॉइस होस्टल और यहां हमारे यह जो भाईये हैं तो यहां नागलन भछपुरी समाज ने यहां एक कैम्प जैसा बनाया हुआ है यह अद्मिस्टेशन सेम को यह सब मिला सारे भाईयों हैं जिनको नागलन भछपी समाज देख रहा है खाना खिला रहा है इंका देख भल कर रहा है जी भाई जी कुछ बोलिए क्या नाम है आपका अनुट शित्री है और कहां से आए हैं आप नेपाल से हैं नेपाल से आप कहां जा रहे थे आप अब बीच में यह सब बच्चे भी है आप लोगे साथ भाई जी आप कहां से आएं विहार से आएं कहां जा रहे थे हैं अच्छा ठीक यह सब जो कर रहा है कौन कर रहा है आप लोगे लिए सब नागलन भुछपुरी समाज कर रहे हैं पूरा यह सब आप लो आप लो 40-50 जन है तोटल अच्छे बोली आप रेकफास मिलता है बच्चों के लिए दूद मिल रहा है जी और अच्छा ठीक खाना और सब ठीक है खुद बना रहे हैं लाके दे रहे हैं पैके बनाए खारे हैं और सब सारा ग्यास वेस्ट दिया हुआ है अप लोगों ठीक ठीक जी आप भाई आप भ बच्चे ठीक है और कोई सब कुछ नहां आप रहा है नाश्ता खाना दिन का रात का सब बच्चे ठीक है और सब कुछ नहाना दोहाना सब कुछ हो रहा है मतलब यह सब कौन कर रहा है आप लोग ले नागलन भोचपुरी समाथ जी जी ठीक है थांक्यू भगवान से प्रत्ना करते सब ठीक हो जाए चिंदा मत कीजिए हमारे भाई जन को खाना खिलाते हुए अब कहां से आए थे यहां अटक गए है अब लोग 21 तरीक से जी जी आप लोग तोटल यहां कितने जन हैं मतलब पाउटल हम यहां 46 46 46 आदमी हैं आप लोग ओके ओके और आप लोग अभी खाना के लागा इन आगलन बश्परी समाज यहां अब आलाम से रह रहे ना जी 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 का मिल रहे हैं ठीक से अब को जी कहां से आये थे आप कि यहार से आये ते हैं कहां जाना था आपको इम्फाल जाना था रहा हो आखर गर दिवार सब मिला हुआ है ना दीज़ीज़ यह सब राशन रखा हुआ है सब इधर यह है स्टेट होस्टल और स्टेडियम सब के एडिट को गेलो एडिव